Hello student, how are you? Fine, fantastic, very good. हम बात कर रहे हैं physical and chemical change class seventh, और इसके लास्ट वीडियो में हमने बात की थी chemical change के बारे में। हमने कुछ chemical change के बारे में पढ़ लिया था, ठीक है। हमने मैग्नीशियम रिबन बंद कराया था और हमने मेन पॉइंट डिस्कस किए थे chemical change क्या होते हैं। Chemical change जिसके अंदर केमिकल कंपोजिशन चेंज होता है, न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है और ये इरिवर्सिबल होते हैं, ठीक है। ये सारी बात आपने लास्ट वीडियो में बात की थी। कुछ एग्जाम्पल, राइट, और, और एग्जाम्पल लेते हैं इस वीडियो के अंदर अपन 6.7 एक्टिविटी देखो, ये बता रहा हूँ कि क्या क्या करना है, ये आप खुद पढ़ोगे, मैं बता रहा हूँ कुछ शॉर्ट में। इसके अंदर ड्राइंग दे रखी है, इसमें इस ड्राइंग के अंदर ये जो केमिकल है कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट, ये इसको बोलते हैं नीला थोथा। क्या बोलते हैं इसको? नीला थोथा बोलते हैं, ठीक है। ऊपर लिखा हुआ है, पैराग्राफ पढ़ना आप। ये ब्लू कलर का केमिकल है, ये कैसा है? It is blue colour chemical, right. It is toxic. अगर आप लैब में जाते हो तो ये अगर ये केमिकल दिखता है तो उसको आप टेस्ट नहीं करोगे, टच भी नहीं करोगे, ये टॉक्सिक होता है, right. Should not touch with our hand, clear. तो कॉपर सल्फेट जो ब्लू यहाँ पर आपको ब्लैक एंड वाइट दिख रहा है, लेकिन ये ब्लू कलर का है, है ना। अगर आप इसके अंदर एक आयरन की नेल या आयरन की ब्लेड डालते हो, ये आयरन की ब्लेड डाल दिया आपने, या फिर आयरन की नेल डाल दो, कुछ भी डाल दो, कुछ भी आयरन का पीस डाल दो, ठीक है। तो after some time this iron piece will be turn into brown, इस पर एक ब्राउन ब्राउन लेयर हो जाएगी, ठीक है, इस आयरन के पीस के ऊपर। और जो सॉल्यूशन तो ब्लू था, क्या था पहले ब्लू, वो अब ग्रीन बन जाएगा। कैसा बन जाएगा? ग्रीन बन जाएगा। तो यहाँ पर सब क्या हुआ, सॉरी फॉर दिस डिस्टर्बेंस हो रहा है, ओके। तो यहाँ पर ये क्या हो रहा है, यहाँ पर एक chemical रिएक्शन हो रही है। एक मिनट, थोड़ा डिस्टर्ब कर रहा है ये, हाँ। तो ब्लू कलर का जो कॉपर सल्फेट था उसमें आयरन का पीस डालने पर जो आयरन पीस था वो तो ब्राउन हो गया, लेकिन जो सॉल्यूशन था ब्लू से ग्रीन बन चुका है। तो ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। यहाँ पर chemical रिएक्शन भी एक टाइप का chemical change है, है ना। अब इसमें क्या बताऊँ आपको, कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, सी यू एस ओ फोर। क्या होता है, C U S O four copper sulphate, ये ब्लू होता है। जब आपने इसमें आयरन का पीस डाला, आयरन मीन्स एफ ई, ठीक है। तो ये एफ ई क्या होता है, थोड़ा हाई रिएक्टिव होता है कॉपर से। कॉपर क्या होता है, तांबा होता है, तांबा ब्राउन टाइप का, ठीक है। तो ये एफ ई हाई रिएक्टिव होता है, पावरफुल होता है, स्ट्रांग होता है, किससे, कॉपर से। तो ये एफ ई इस कॉपर को यहाँ से डिस्प्लेस करता है, रिमूव करता है इस कॉपर सल्फेट में से, और एक नया केमिकल बनता है that is F E S O four, ठीक है। जब सी यू गया तो कौन आ गया, एफ ई आ गया, और सी यू कहाँ आ गया, इस एफ ई के प्लेस पे आ गया, राइट। तो क्या बन गया केमिकल नया, F E S O four, और प्लस सी you side में पड़ा है। सी यू कैसा होता है, कॉपर, तांबा, ब्राउन होता है ना, तो ये ब्राउन, अब ये, ये कॉपर कहाँ जाएगा, जो भी आयरन का पीस था उसके ऊपर जाएगा, है ना। तो ये ब्राउन ब्राउन दिख रहा है इस ब्लेड के ऊपर, that is what, copper, clear. और ये पहले क्या था, कॉपर सल्फेट, ये ब्लू था, क्लियर। और ये ग्रीन केमिकल कौन सा है, ये जो ग्रीन दिख रहा है ना, ग्रीन, इसमें तो वाइट दिख रहा है लेकिन एक्चुअल में ये ग्रीन टाइप का होता है, लाइट ग्रीन, येलो ग्रीन टाइप का होता है। It is ferrous sulphate. इसे क्या बोलते हैं अपन, एक न्यू केमिकल है फेरस सल्फेट। क्या नाम है इसका, it is ferrous sulphate, ferrous sulphate, ये एक न्यू केमिकल है, F E S O four formula है इसका, ठीक है। तो ये आप एक रिएक्शन लिखो, ये वाली, ये आपको रिएक्शन अभी ऊपर आएगी, बता रहा हूँ कहाँ कहाँ से लिखनी है। ये पूरी एक केमिकल रिएक्शन हो रही है इसके अंदर, ठीक है, फेरस सल्फेट। तो कॉपर डिपॉजिट होता है ब्लैड के ऊपर, that's why it turn brown, और due to ferrous sulphate the colour of copper sulphate turn from blue to the light green, clear. Ferrous sulphate की कहानी ये ब्लू से लाइट ग्रीन बन जाता है। तो ये कुछ सारे क्वेश्चंस है। तो ये chemical change, इसमें chemical change क्यों हो रहा है, because ये जो ब्राउन ब्राउन कॉपर निकला है ये वापस कॉपर सल्फेट नहीं बन सकता, that is chemical change, ठीक है। उधर कुछ यहाँ पर पॉइंट लिखे हुए हैं, कॉपर सल्फेट क्या बोलते हैं अपन, नीला थोथा बोलते हैं, इसको ब्लू विट्रॉल भी कहते हैं, राइट। और add a few drops to dilute sulphuric acid to the solution, इसमें सल्फ्यूरिक एसिड भी डालते हैं ताकि रिएक्शन फास्ट हो, should get the blue coloured solution. इसमें कुछ हद तक दो तीन ड्रॉप सल्फ्यूरिक एसिड डालते कि रिएक्शन थोड़ी फटाफट, और कुछ नहीं। Save a small sample of solution in the in a test tube और small glass bottle, drop a nail और use shaving blade into the remaining solution. तो वही सारी बात की आपको आयरन का पीस डालना है उसके अंदर और क्या होता है देखना है। ये वाली केमिकल रिएक्शन आपको लिखनी है। कॉपर सल्फेट ब्लू होता है, आयरन डालते हैं उसमें, आयरन सल्फेट बनता है, that is ferrous sulphate भी कहते हैं इसको, ग्रीन कलर का होता है ये, ठीक है। और कॉपर ब्राउन ब्राउन टाइप का वो ब्लैड के ऊपर इकट्ठा होता है। इसमें केमिकल इक्वेशन नहीं दे रखी है, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, लिख लो आप। सी यू एस ओ फोर ये होता है कॉपर सल्फेट, इसमें डालते हैं आयरन, ये होता है एफ ई फॉर्मूला इसका। फिर एरो, ठीक है, एरो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, एरो शो करता है कि ये केमिकल रिएक्शन इस तरफ हो रही है इस डायरेक्शन के अंदर। फिर बनता है आपके F E S O four ferrous sulphate और प्लस नीचे बचता है कॉपर। क्लियर। तो ये केमिकल इक्वेशन आपको लिखनी है, राइट। फिर है six point eight activity, take about a teaspoonful of vinegar in a test tube, add a pinch of baking soda. ये भी एक केमिकल रिएक्शन है, एक न्यू एक्सपेरिमेंट है। कॉपर सल्फेट वाला भी केमिकल रिएक्शन है, chemical change है। और 6.8 में दे रखी है एक्टिविटी, बता रहा हूँ क्या है इसमें, ये वाली एक्टिविटी है 6.5 में। और इसमें क्या हो रहा है, हाँ, इस रिएक्शन के अंदर आपको लाइम वाटर लेना है और इसके अंदर ये रहा C O two lime water pass करनी है। क्या बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये वाला C O two lime water calcium hydroxide calcium carbonate, ये केमिकल रिएक्शन हो रही है, ठीक है। ये क्या होता है vinegar, vinegar means it is acetic acid, एक केमिकल है, क्लियर। और इट इज़ बेकिंग सोडा, ये क्या होता है, ये भी एक सोडा होता है, केमिकल है। जब एसिड और ये बेकिंग सोडा मिलते हैं आपस में, यहाँ पर आपने दोनों केमिकल डाल रखे हैं, विनेगर और बेकिंग सोडा, तो एक गैस निकलती है, which gas, C O two gas, C O two for the carbon dioxide gas. ये गैस जब आप इस डिलीवरी ट्यूब से पास करते हो, किसमें, लाइम वाटर में, it is lime water. Lime water means क्या होता है, calcium hydroxide, C A O H whole twice, ठीक है। C A O H whole means bracket two feet twice, C A O H का होल ट्वाइस, ऐसे बोलते हैं केमिकल फार्मूला को, राइट। तो ये लाइम वाटर में जैसे ही आप C O two gas pass करते हो तो ये सी ओ टू गैस इस लाइम वाटर से रिएक्शन करती है और क्या बनता है, कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट लिखा हुआ formula C A C O three, ठीक है। तो ये एक न्यू केमिकल है, वाइट वाइट मिल्क बनता है, it is milky in colour. Lime water turn into milky in colour. Lime water कैसा होता है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होता है वाटर की तरह, ठीक है। और कैल्शियम कार्बोनेट कैसा होता है, मिल्की मिल्की होता है, मिल्क जैसा। तो due to formation of C A C O three calcium carbonate, lime water turn into milky.
क्यों बन, क्यों बनता है मिल्क ये? Because of pass C O two gas, C O two gas pass करने से। ये सी ओ टू गैस कहाँ से आई? ये विनेगर और बेकिंग सोडा को मिक्स करने से आई है। तो यहाँ पर भी एक केमिकल रिएक्शन हो रही है, ठीक है। तो ये आपको लिखना है, C O two gas, lime water give rise then, यानी कि, अ, arrow calcium carbonate C A C O three plus water. तो ये पूरी एक केमिकल रिएक्शन हो रही है। क्लियर? ये ड्राइंग भी करनी है और इसमें केमिकल रिएक्शन कैसे हो रही है, क्योंकि जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये आपस सी ओ टू गैस में चेंज होना पॉसिबल नहीं है, ये chemical change एक तरह का, ठीक है। अगर अपन चाहे तो लाइम वाटर में अगर अपन एक्सेल करते एयर अपने माउथ से, मुंह से एयर फूक मारते हैं ना लाइम वाटर में, तो भी वो, अ, बिल्कुल वाइट वाइट बन जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे बॉडी में से कौन सी गैस बाहर निकलती है? C O two gas. C O two gas अगर रिएक्शन करेगा लाइम वाटर से, C O H whole twice lime water, तो हमेशा क्या बनेगा? Calcium carbonate, ठीक है। चलो, तो ये केमिकल रिएक्शन है। फिर वो अब फाइनली केमिकल रिएक्शन क्या होती है, chemical change क्या होता है, यहाँ लिखा हुआ पूरा, a change in which, in which one or more new substance are formed is called chemical change. जिसमें न्यू सब्सटेंस फॉर्म होता है उसे बोलते हैं chemical change. A chemical change is also called chemical reaction. Chemical change को अपन क्या बोलते हैं? केमिकल रिएक्शन बोलते हैं, राइट। हमारे आस, हमारे लाइफ में बहुत ही इंपॉर्टेंट है केमिकल रिएक्शन और chemical change, because बहुत सारे हमारे आसपास चेंज होते हैं वो परमानेंट होते हैं, ठीक है ना। Like that metal is to be extracted from, uh, और, और क्या होता है, और भी केमिकल है जो हमें अर्थ से मिलते हैं और उसमें से अपन मेटल निकालते हैं, है ना। जैसे कि आप, आप देखते हो ना आयरन, आयरन बिल्कुल ऐसा आयरन नहीं होता जैसे कि अपन देखते हैं, ये बिल्कुल ब्राउन ब्राउन टाइप का एक पत्थर होता है, स्टोन होता है, जो कि हमें रॉक से मिलता है, ठीक है। उस रॉक वाले स्टोन के अंदर कुछ हाई परसेंटेज का आयरन होता है, in that condition that is called ore. क्या बोलते हैं उसको? ओर। जिस मेटल के, जिस स्टोन के अंदर ज़्यादा मेटल का परसेंटेज होता है उसमें बोलते हैं आयरन और, ना। If if mineral, if a substance contain high percentage of metal then it is called ore. क्या बोलते हैं इसको? और बोलते हैं। Such is iron ore, copper ore, है ना, मैग्नीशियम और, एल्यूमिनियम और, बहुत सारे ऑर्स होते हैं। फिर देखो a medicine is end the end product, देखो क्या लिखा ये, a medicine is end product Of a chain of chemical reaction medicine बनती है, वो भी केमिकल रिएक्शन से ही बनती है। हमारे आसपास जो मेटल निकलती है वो भी आयरन ऑर्स, वो भी केमिकल रिएक्शन से निकलती है। सब इंपॉर्टेंस है केमिकल रिएक्शन के, ठीक है। और new metals is the plastic and detergent, ये सारे केमिकल रिएक्शन से ही बनते हैं, ये सारे फ़ायदे हैं केमिकल रिएक्शंस के, है ना। Very new materials discovered by the studying chemical changes. तो बहुत सारी केमिकल रिएक्शंस और चेंजेस से ही अपन को न्यू मटेरियल मिलते हैं, ठीक है। अब एक केमिकल रिएक्शन में क्या क्या हो सकता है, केमिकल रिएक्शन या फिर chemical change क्या होता है वो तो अपन पढ़ लिए। अब इस chemical change में क्या क्या हो सकता है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर लिखा हुआ है हीट एंड लाइट और any other radiations may be given off और एब्जॉर्ब। हीट लाइट निकल सकती है, रेडिएशन निकल सकती है, है ना। फॉर एग्जांपल अगर अपन वुड को बर्न कराते हैं, वुड मीन्स क्या होती है, लकड़ी होती है, बर्न कराते हैं तो बर्न करने पर क्या होती, क्या निकलती है, फ्लेम निकलती है, फ्लेम, फ्लेम या फिर फायर निकलती है, ठीक है। या फिर अभी, अभी आपने मैग्नीशियम रिबन को बर्न कराया था तो, तो वहाँ पर वाइट वाइट फ्लेम निकली थी, ठीक है। तो वो हीट एक तरह की, तो हीट लाइट निकल सकती है कोई भी केमिकल रिएक्शन के अंदर, राइट। फिर देखो साउंड में भी प्रोड्यूस, साउंड भी निकल सकता है। अगर आप हाँ मेटल लेते हो, मेटल के ऊपर कोई एसिड डालते हो तो एक गैस निकलती है, वो गैस साउंड के साथ निकलती है। अभी आपने विनेगर लिया था, विनेगर के अंदर क्या डाला था, सोडियम बाइकार्बोनेट यानी कि बेकिंग सोडा डाला था, तो वहाँ पर एक गैस निकलती है, CO2 gas, वो साउंड के साथ निकलती है विथ एफरवेंसेस। एफरवेंस क्या होता है, साउंड, साउंड के साथ निकलती है गैस। ऐसा ना स्नेक बोलता ना, ऐसे फुस के साथ गैस निकलती है, तो साउंड के साथ गैस निकलती है। तो केमिकल रिएक्शन में गैस साउंड के साथ निकल सकती है। A change on small may make take place और a new small smell may be given off, यानी कि नई स्मेल बन सकती है केमिकल रिएक्शन के अंदर। अ कलर मे चेंज, कलर भी चेंज हो सकता है। अ गैस में फॉर्म, कोई गैस भी निकल सकती है। सारी बातें केमिकल रिएक्शन में हो सकती है, ये भी आपको नोट डाउन करनी है, ठीक है। तो जो मैं कहता हूँ पॉइंट लिखने हैं आपको, राइट, ये सारे पॉइंट लिखने हैं। उसके, उसके अलावा जो डेफिनेशन है chemical change, chemical reaction की भी लिखनी है आपको, क्लियर, ओके। और ये इसके importance, chemical reaction, chemical change के क्या इंपॉर्टेंस, सारे पॉइंट लिखने हैं आपको, ठीक है ना। अपने वर्ड्स में मैंने एक्सप्लेन कर दिया आपको, ठीक है। चलो राइट, तो इतने सारे पॉइंट लिखो फटाफट, फिर अपन आगे और बात करेंगे रस्टिंग ऑफ आयरन के बारे में। तब तक के लिए thank.